हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। पिछले वीडियो पे आप लोगों ने कुछ क्वेश्चन पूछा और उसका मैं रिप्लाई नहीं कर पाया, तो मैंने सोचा चलो एक वीडियो बना करके उसको एकत्रित करके मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, ये है लीव से संबंधित, छुट्टियों से संबंधित।
सबसे पहला
बड़ी ईमानदारी से इन्होंने पूछा है और बड़ा जेन्युइन क्वेश्चन पूछा है और उतनी ही ईमानदारी और जिम्मेदारी के साथ मैं इसका उत्तर भी दूंगा। तो इनका कहना है कि अगर हम एक साथ दो प्रोग्राम, ये दो कोर्स करना चाहें, जैसे ये बैंकिंग का जो प्रोग्राम है ये भी चलता रहे और साथ में हम कोई पोस्ट ग्रेजुएट का अपना एक कोर्स करें, तो क्या उसके लिए बैंक हमें छुट्टी देगी? क्या हमें वहाँ से ये, ये इसके एग्ज़ाम्स के लिए आने का मौका मिलेगा? देखो, सबसे पहली बात तो एक चीज़ आप समझो कि कोई भी आ, मतलब मेरे हिसाब से जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, सबसे पहले तो आप ये जानो कि मैं आपको कहूँगा कि नहीं, आप सिर्फ एक टाइम पे एक ही एक ही कोर्स करो, मतलब just go for one at a time. मान लो कि आप करते भी हो आप आपकी स्वेच्छा से, तो इसमें देखिए आपके साथ असुविधा क्या होगी। देखो, छुट्टी चाहिए होगी आपको कम से कम बारह पंद्रह दिन की। आ, दूसरे कोई भी अगर आप कोर्स कर रहे हैं, कोई भी आप कोर्स कर रहे हैं, वो पीजी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपके तीन चार पेपर होंगे और तीन चार पेपर होंगे तो कम से कम दस बारह दिन की आपको छुट्टी चाहिए होगी। और इतना लंबा छुट्टी, कोई भी चार महीने का जो कोर्स है आपका, क्लासरूम ट्रेनिंग है चार महीने का, उसमें अगर आप पंद्रह दिन की छुट्टी ले लेंगे एक साथ, तो आप एक बहुत बड़ा पोर्शन मिस कर देंगे, है ना। तो वो उसके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इतनी लंबी छुट्टी के लिए आप कहें ही ना। पहली बात तो आपको मिलेगी नहीं <laughs> मतलब मैं गारंटी के साथ नहीं कह सकता हूँ, कोई जेन्युइन रीज़न आप बता देंगे तो हो सकता है आपको मिल भी जाए, लेकिन आप ये इतना मान के चलिए कि ये पॉसिबल नहीं है और आप इतनी छुट्टी और आप इस तरीके से दो कोर्स करो ही नहीं। जब चार महीने के लिए कोई भी चीज़ टाल सकते हो तो टाल दो, या फिर इसको पोस्टपोन कर दो, किसी दूसरे बैच में चले जाना पहले वो, तो एक बार में आप एक ही चीज़ करो, मैं सीधा यही कहना चाहता हूँ। सो I hope कि मैंने आपके ये डाउट क्लियर कर दिए होंगे कि छुट्टी मिलेगी कि नहीं। बाकी एक दो दिन की छुट्टी तो आप वहाँ पे ले ही लेंगे, वहाँ से आने का तो है ना वो थोड़ा मुश्किल है, बाकी देख लीजिएगा आप, बात कर लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, इंटरव्यू क्वेश्चंस के से रिलेटेड है कि बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, कई लोग पूछते हैं कि इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप उसके बारे में बताइए। देखो, सबसे पहली बात आप एक चीज़ समझिए, इंटरव्यू में कुछ ऐसा एक यूनिक कोई पैटर्न नहीं है, कोई यूनिक ऐसा नहीं है कि सेट ऑफ क्वेश्चन से मैं आपको बता दूंगा और वो आप तैयार करके आप चले जाएंगे। इंटरव्यू टोटली होता है आपको समझने के लिए कि आप इस पूरे इन्वायरमेंट के काबिल हैं कि नहीं, आप इसके हिसाब से आपको ये सूट करता है कि नहीं, आपका व्यवहार कैसा है, आपका एक्सप्रेशंस कैसे हैं, उस टाइम पे आप आपका मूड कैसा है और ये सब। अब आप जब इंटरव्यू देने जाओ तो बस अपना मूड सही रखो और पॉजिटिव रहो बस, और खुल के बात करो। कोई चीज़ नहीं पता है वो बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि आप उसको किस तरीके से रख रहे हो। कोई सेट ऑफ क्वेश्चंस नहीं है कि मैं आपको बता दूंगा और आप वो तैयार कर लोगे और एकदम से वार्तालाप होगा, एकदम क्वेश्चनर चलेगा कि आप वो क्वेश्चन पूछेंगे, आप फटाक से आंसर आंसर फेंक के मारोगे और <laughs> आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है इसका प्रोसेस। बाकी इंटरव्यू क्वेश्चंस के लिए अगर आपको देखना है तो मुझसे क्या क्वेश्चन पूछे गए थे इंटरव्यू में, मैंने शेयर कर रखा है, आप मेरी वीडियोस को खंगालिए, आपको मिलेगा और आपको मज़ा भी आएगा। तो देखिए, पलटिए मेरे वीडियोस को, ढूंढिए ज़रा, देखिए उसमें मैंने क्वेश्चन बता रखे हैं आपको कि मुझसे क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे और आप उस बेस पे आप तैयार कर सकते हैं। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। देखो मेरा क्या है कि मैं जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हो उसका मैं एकदम से सीधे से आंसर दे करके और वो ख़त्म करना नहीं है। मैं चाहता हूँ कि मैं इसको एक्सप्लेन करूँ आपको और आप सही जो उसकी जड़ तक पहुँचो, ताकि आपको पता उसके बारे में और विस्तार से मैं एक क्वेश्चन आप आंसर करूँ और तीन चार आप अपने आप से समझ जाओ। मैं कुछ ऐसा करने की कोशिश करता हूँ, बाकी कितना सफल होता हूँ वो तो आप ही लोग बताएंगे मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ कि इसमें पूछना है कि काफ़ी परेशान है, मतलब आश्चर्यचकित भी हैं कि really it takes five years to become bank manager, I see two to three years maximum, है ना। लेकिन ऐसा नहीं होता। देखो, ब्रांच मैनेजर बनने के लिए या बैंक के मैनेजर बनने के लिए आपको क्या एबिलिटीज चाहिए, पहले सबसे पहले तो जानना होगा कि उनके क्या वर्क होते हैं, उसके बाद जानना होगा उस वर्क को करने के लिए क्या एबिलिटीज़ चाहिए, और फिर वो एबिलिटीज़ कितने दिन में आप अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं और आप एक ब्रांच मैनेजर बन सकते हैं। अब देखो, बैंक मैनेजर क्या, बैंक मैनेजर जैसे बैंक के साइज के हिसाब से भी डिपेंड करता है कि कौन, हो सकता है कि कोई दो साल में भी मैनेजर बन जाए, लेकिन उस बैंक की साइज़ क्या रहेगी, पंद्रह बीस करोड़ तीस करोड़, मतलब जो भी उसकी साइज़ रहेगी उस हिसाब से आ, कितनी। और ऐसे भी लोग हैं जो मतलब बीस साल करके भी मैनेजर बने हैं, लेकिन वो उस बैंक की भी साइज़ क्या है, उस ब्रांच की साइज़ क्या है। तो किसी भी बैंक में हो, उस जो पर्टिकुलर ब्रांच का जो मैनेजर है और उस ब्रांच की बुक साइज़ और उसके हिसाब से वो होते हैं, उनके ग्रेड के हिसाब से, तो वो बड़ा वास्ट होता है। उसको समझने के लिए आपको सबसे पहले सिस्टम में आना पड़ेगा। तो जब आप आ जाएंगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ये आ, क्या होता है, सारी चीज़ें, है ना। तो बाकी ठीक है, I hope कि ये क्लियर हुआ है। अगला क्वेश्चन ले रहे हैं, थोड़ा मतलब पिछले क्वेश्चन से ही संबंधित है और भी ज़्यादा मज़ेदार है। पूछ रहे हैं कि आपको दो साल हो गए हैं, आप मैनेजर बन गए होंगे, आपकी सैलरी भी अस्सी हज़ार रुपये होगी। वही जो पिछले क्वेश्चन में मैंने कहा, इसका आंसर भी लगभग वैसा ही है। दो साल में आपको क्या लगता है कि अभी आप ज्वाइन करोगे जब आपका, तो दो साल में कितना परसेंट बढ़ जाएगा तो सैलरी अस्सी हज़ार हो जाएगी? अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो दो साल में तो संभव ही नहीं है इतना होना। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उसमें कई लोग पूछते हैं कि लोन का प्रोसेस क्या होता है। लोन के प्रोसेस को समझने के लिए सबसे पहले आप ये देखिए कि जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको फीस जमा करनी जब होगी, उस टाइम पे आपको एक मेल आएगा। उस मेल में आपको सबसे पहले तो आपसे पूछा जाएगा कि आप सेल्फ फंड करोगे कि आप लोन लोगे। आप अगर आप लोन के लिए जा रहे हैं तो उसमें आपको एक पीडीएफ अटैच रहेगा, आपके उसमें एक फ़ाइल अटैच रहेगी और उसमें आपके आपकी एरिया के जितने भी एस एम होंगे उनका नंबर उसमें लिखा हुआ होगा, तो आप उसमें से आप उनका नंबर निकालिए और अप, अपने एरिया के एस एम से बात करिए और आगे का जो पूरा प्रोसेस होगा वो आपके एस एम आपको इन्फॉर्म करेंगे, क्या पेपर्स लगेंगे, कैसे होगा, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ये सब आप उनसे बात कर सकते हैं। बाकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप देख सकते हो, आपके वेबसाइट पे भी दिख जाता है। तो आई होप कि ये जो पूरा प्रोसेस है ये क्लियर हो जाएगा आपको। So that's it for this video. I hope कि आ, मतलब ये थोड़ा हल्का वीडियो था और कुछ क्वेश्चंस थे आप लोगों के। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then खुश रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा।